जाहिन दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्वागत करता हूँ आपके अपने ही भाय के यूटूब चैनल प्रेडिक्सन राजा में दोस्तों अभी हम बात करने वाले दवंग दली केसी वर्सिस हद्याना स्टीलर्स के बीच में खेला जाएगा आज के साम का पहला वी वकवर्डी क का मुखावला उसको लेके हम डिटेल्स में बात कर लेंगे मैं आपको अभी बता दूँ अभी जो हम बात करेंगे वह अपना एक डेमो टीम होगा फाइनल टीम में जो भी बदलाव होंगे उसका अपडेट्स आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलिग्राम चैनल पे मिलने व टेलिग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाईएगा अब आईए हम बात कर लेते हैं कि उस न्यूज को लेके तो दवंग डली के जो कोच है उन्होंने बिल्कुल ही हिंट दिया है कि वैसे अब देखो मैं जोगिंदर नर्वाल और नवीन कुमार को लेके बिल्कुल भी इसके लेने वाला नहीं हूँ अगर यह दोनों बिल्कुल फिट रहेंगे तब ही मैं इन दोनों के मैटे पर उतारने वाला हूँ तो यह दोनों खेलेंगे कि नहीं यह आप लोग को जो है न्यूज मैस से पहले ही मिल पाएगा बाकि अगर कोई सोर्स मेरे पास आते हैं नि इस दोनों के बिना मुझे लगता है कि यहां पर बढ़ जाते हैं और हो जाते हैं दोस्तों लगवक 80% का आसपास तो यहां पर इस बात को ध्यान रखिएगा तो दिली के चांसे उस कंडिशन में वीनिंग के सिर्फ और सिर्फ मुझे 20% के आसपास नजर आ रहा है और अग आपके लिए एक अच्छे खासे पिक बन जाएंगे वो तुम आगे बात करेंगे अभी आई यह बात करते हैं कि लास्ट मैच में दोनों टीम का इसा खेल दिखा के आ रहे हैं तो अगर हम बात कर लेंगे प्वेंट स्टेवल में तो आपको दिख जाएंगे दवंग दिली नमबर एक पे इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि यह टिम बिल्कुल भी रिस्क एफर्ड नहीं करने वाली है यह बिल्कुल अपना एक समझो की नवीन को और जोगिंदर पाजी को बिल्कुल प्रोपर टाइम देंगे अगर आप फिट हो तो आप के लो नहीं फिट हो आप वेट कर लो ठीक है न इसके लाब आपको यहां पर दिख जाएंगे सामने वाली तीम हरियाना इस्टिलर्स वह दिखेंगे नमबर नो पर आप भी बोलोगा राजा वह यह क्या आप बोल दो एक वाली टीम को बोलो नमबर नो वाली टीम आराम सहरा देगी अगर यहां पर जोगि पेल्टन को फेंटी दी ती जहां पर विकास कंडोला आठ रेटर्स जाइदी इपने छे टैकल निकाया थे मोहित के उपर ध्यान दो भाई साथ टैकल बिलकुल अविश्वस्त निये परफॉर्मेंस मीतु महेंदर दो रेट तच इसके लाबा आसिस सब्स्टिटूट महें हुआ है और मैं आपको रिपीट कर दू कवड़ी का यह पहला सेसन दूसरा सेसन का सेडूल बहुत जल्द आ जाएगा दोस्तों और मिंस आप यह समझो ना फेज बोलो सेसा नहीं फेज तो फेज अगर सेडूल आ जाता है और इसी के साथ कंटिन्यू आंगे बरते हैं तो ह पटना पैट्स के सामने उहां पर एक बहत्तरीन में मुकावला खेल का रहे हैं जहां पर कहते हैं कि पटना पैट्स मजबूर टीम थे लेकिन उसको भी फेंटी देने में कोई का मतलब इनको दिकरते नहीं आई थी ध्यान दीजेगा बीजाय मली के ओपर पांच चार बोनस संदीप नर्वाल के ओपर यहां फोकस कीजिए यहां पर संदीप नर्वाल एज प्रोफर और बनके खेल रहे थे इनसे आप ज्यादा रेडिंग में उम्मीद मत रखना लेकिन आपके लिए टैकल अच्छा खासा करते हुए नजर आ सकता है नभी ना खेले तो संदीप बात करेंगा सुमलिक को लेके तो इन्होंने दो डेटर एक टैकल लिए वह थी जीवाकुमार दो टैकल मंजीत डो टैकल सकीशन दो टैकल उसकलब मुहमद मलक दो टैकल विकास कुमाडी यहां से एक टैकल कियो वह थे बाके किसी ने कुछ खास परदसन नहीं किया हुआ थ आपको दिखेंगे यहां पर आसु मलिक आजाई ठागुर को मुझे लगता है कि टीम को मौका देना चाहिए अगर नवीन लोग नहीं खेलते हैं तो उसके लाव को दिखेंगे मंजीत चिलर फिर आपको दिखने वाले हैं विज़ाई और संदीप नर्वाल संदीप नर्व संदीप नर्वाल का दिखी का हरियाने के साथ तो यहां पर फ्लॉप चले गए थे इस कलब आपको दिखेंगे यहां पर विकास कुमारडी जोकी जोगिंदा नर्वाल के जगह पर खेल रहे हैं और इनके जगह सब्सिचूट में आपको एम मलक भी देख सकते हैं खेलते आपको यहां पर कुई और दिखेंगे नई प्रदसफन कर प्रते हैं लेकिन इतना बदसफन फिर से कलब आपको देख जाएगा खेलते हुए अब यहाँ पर देखे लिजी हम बात कर लेंगे कौन सा रेडर किसके पास जैने वाला है इस मैच में इसलिए आप लोग इस सेक्षन को बाड़ी किसे देखिएगा पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पर हडियाना कर जो मेइन रेडर होंगे वह हडियाना काल अल् आपको दिख जाएंगे विकास कंडूला लगवग आपको 40 परसंट रेडिंग करते हुए रहा जाएंगे तो विकास कंडूला का पहला सामना होगा यहाँ पर कृष्ण कुमार के साथ तो कृष्ण को यह मतलब एक चांसर होगा कि अच्छा का सा पोइंट निकाल कर देदे दूसरा यहां पर देंगे आपको लेफ्ट कवर पे मंजीत शिलरर तो इनसे भी सामना होगा तीसरा इनका सामना होगा जो आपको दिखने वाले हैं यहां的 डी क्रिशान, मिन्स डी चौधी, यहां पर नाम देख लेते हैं, यहां पर वी कुमार डी से सामना होगा, तो मुझे लगता है कि इनके लिए पॉइंट्स निकालना थोरा सा आराम रहा सकता है, इस मैच में, रिजन क्या है न, कि यह मैं मानता हूं कि क्रिशान डिसेंट खेला है, और एक हाथ, मितलब एक हाथ से दोस्तों कह सकते हो, कि बाइ मिस्टेक से इसने एक टैकल क्या हुआ है, इसके बाद मैं बता दू, आप भी बोलोगा राजा, यहां दोस्तों पगड़ा था, इसके बाद यहां पर आपको दिख जाएंगे, यहां पर कौन मंजीत, और शाथ में दिख जाएंगा, आप लोगों को डी कुमार है, अब यहां पर ज्यान दिजेगा, यहां अगर मैं आपको बता दू, दूसरे रेडर को लेके, तो मैं आपको बताऊंगा, कि आपको दिखने वाले हैं, दूसरे में मीतु महिंदर है, जिनका पहले समना होगा, वी कुमार, डी के साथ, दूसरा इनका समना होगा, आप लोगों को दिख जाएंगे, आप लोगों को दिख जाएंगे, तीसरा समना होगा, यहां पर आप लोगों को दिख जाएंगे, कौन, आपको यहां पर दिखने वाले हैं, इस मैच में तीसरे जो डिफेंडर होंगे, के लेप्ट कॉर्णर पर खेलेंगे उनका नाम है दोस्तो क्रिशन अब मुझे मालूम ने क्यों लग रहा है कि इस मैच में मीटू आपके लिए बहुत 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 बड़े एक गेम चेंजर पीक हो सकते हैं इनका जो यह पोजिशन है काफी वीक है इसका मतलब आपको इस म जो इन टीम के इस टीम के है वो है रोहित गुलिया अगर वह भी स्टार्टिंग सेवन होते हैं तो उनके लिए भी सेम विकास कंडोला वाला जो स्रिक्वेंस है कि यहां से मंजित चिल्लर आई यहां से आप लोगों को दिख जाएंगो कुमाड़ी इस सामना होगा ठीक है अगराल आप यह समझे कि मितू साब अच्छा कास अमीद बना के चल सकते हो क्योंकि मंजित एक अच्छे कासे डिफेंडर और किसन भी अच्छे कासे डिफेंडर है तो साइब विकास कंडोला को यहां से प्रॉब्लम आये पॉइंट्स निकालने में अगर आप देखिएग वर्सस दिली में 72 पॉइंट्स ध्यान दीजेगा इसके उपर और अगर दोस्तों यहां से नवीद ने खेलता है तो आपके लिए फिर यह अच्छे कासे बिक बन जाएंगे जैदीब कुल्दीब को लेके बात कर ले यह लाए ते 46 पॉइंट और यहां पर ध्यान दीजेग सबसे पहले यहां पर रभी से दूसा एंट का सामना होगा यहां पर जैदीब कुल्दीब जो कि आपको दीख जाएंगे लेफ्ट कवर पर तीस साइंगे सामना रहने वाले सुझेंदर नहरा से कत्ताई आसान नहीं रहेगा वैसा वीजाय के लिए पॉइंट निकालना यह यहां पर दूसरा जो रेटर है आसू मलिक उसका पहला सामना होगा यहां पर किसके साथ यहां पर आपको दीख जाएंगा तीसरा आपको दीख जाएंगा रभी तो यह एक पोजिशन है जहां से पॉइंट नहीं निकाल सकता है मोहित इस मतलब पिछले मैच में जिस तरीका से खेल दिखाया है कट यहां से पॉइंट निकालना तीसरा अगर रेटर को लेकर बात कर ले तो आपको दीख जाएंगे यहां पे कौन वैसा यहां पर आपको दीख जाएंगे संदीप नर्वाल उसका दून साइड रहता है इधर से बीड़ डालेगा इसका मतलब उसको द देखना बहुत है कि नवीन अजय ठाकवर में से कोई खेलता है कि नहीं अगर वह दोनों में से कोई खेलता है तो फिर आपके लिए यहां पर इसमेंदर नरा और यहां मोहित आपके लिए बेहतर इंपिक हो जाएंगे और यहां आप लोग फिर उस कंडिशन में रभी कुम अब लेकर जाओगा और कैप्टान से भी हम लोग उस कंडिशन में नवीन को दे देंगे सामने दो लेफ्ट रेडर है इस वजह से दोस्तों मैंने मंजीत चीलर को बैक किया हुआ है अब आप लोग देखो मोहित को लेके मोहित को हम लोग बैक कर सकते हैं नोड़ाट बहतर सबसे होने वाले हैं तो यहां हो सकता है कि विजह आपको जड़ा पॉइंट्स निकाल के ना भी दे लेकिन आप लोग अगर यह धर ध्यान दोगे न तो जैरीप कुल्दीप स्वेंदर नाड़ा आपके लिए दो बेहतर इंपिक हो जाएंगे और मैं अपने टीमें क्रिश के सामने होंगे दो लेफ्ट रेडर एक तो होंगे यहां पर विकास कंडोला दूसरे होंगे यहां पर कौन वैसा यहां पर होंगे इनके लिए रोहित गुलिया तो मंझीत क्को ढरोव करने का अपने अपने सब्लापकर होंगे इस बात को आप युक्डbel मोग मिलेकर ना आ जाए तो ठीक है ना अब अगर हम बात कर लेंगे dream element टीम को लेके तो मैंने दोस्त अपना टीम में लिया हुआ है रेडिंग में विकास कंडोला को फिर मित्यू महेंदर को और अलेंडर से संदीप नर्वाल को मोहित को अगर हम बात कर लेंगे defender में मैंने कर सकते हैं अगर सामने के टीम दो तीन दफा अलट हो जाती है तो इसको आरदूनी सोला पॉइंट तो वैसा प्लिंग स्टार्टिंग सेमन के मिल जाएंगे इस बात को धन रखेगा तो मैं काम करूँगा क्या संदीप नर्वाल के जगए पर ट्रैक करूंगा मंजीत चिल्लर को दूसरे अफ्लिक्शन पर जहां पर मेरे पास के रिट की कोई इसू नहीं आएगा वहां पर ठीका ना वहां में एक टीम प्रिव्यू क्या रहेगा स्वेंदर नड़ा जैदीप कुल्दीप क्रिशन मोहित बिगास कंडोला और मितु चिल्लर को अभी मेरा यहीं टीम फाइनल रहने वाला है अब देख लिए जिसी का मोलग फाइनल समझते हैं बागी हम क्या करेंगो टेलीग्राम पर बात जरूर कर लेंगे कैप्टन वीची को लेके बात कर लें तो देखो यार सामने की तब आप ध्यान दोगे न तो यहां में पर जादीब के पास अच्छा खासा होगा निकालने क्या अच्के अच्छे क्रणा में के आपके पास दूसरे और मैं बात कर लो का विक वि सी को लेके तो जब आपने टीम में यहां पर संदीब के जगह मंजीत को लेकर जाओंगा तो वहां पर मैं दोस्तों विकास के निद्रला को चाहूंगा कि ज्यादा पॉइंट्स ना निकाले उस कंडिशन में अपने बिच्छी दूंगा जैदीब खुलदीब को और यह मेरा फिलाल फाइनाल टीम बन जाएगा सभी अप्लिकेशन पर जहां कई मैं खेलूंगा सेम ट जरूर बता दूंगा अगर दोस्तों आज का दियोफिक्स को लेके बात कर लेंगे तो मैंने आप लोग से भी किया हुआ कुबेरा का डियो कुई मीटव और क्लास्टीक वाले सेक्शन में वाक वीडियो के अच्छा लगा होगा अगर दोस्तोग वीडियो के लाइक और चैनल को सबस्क्रेब दबाकर कीजिए और अच्छा का सवीन कि शिंपल सा उसने काम किया हुआ था मोही डराके मखत संगोधिया अरब और तो आप लोग नोट को अच्छे से डीड किया कीजिए ठीका ना